हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। तो आज मैं बहुत ही टेस्टी और जल्दी झटपट बनने वाली वेज मंचूरियन की recipe लाई हूँ। अगर आपके घर में भी लोग सब्जियाँ खाना पसंद नहीं करते तो इस तरह से बनाइए, उन्हें पता भी नहीं चलेगा कि आपने इसमें इतनी सब्जियाँ डाली हैं। तो चलिए इसे देख लेते हैं कि इसे कैसे बनाना है। तो इसे बनाने के लिए यहाँ पर मैंने प्याज लिया है, तो एक प्याज, एक गाजर, साथ में दो हरी मिर्च, थोड़ा सा हरा धनिया, इसको इस तरह से छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। यह सब्ज़ी आप अपने हिसाब से भी जो डालना चाहें डाल सकती हैं। तो यहाँ पर मैंने छोटा-छोटे से अदरक और लहसुन को भी काट लिया है, साथ में शिमला मिर्च और हरी मिर्च भी काट कर अच्छे से मिला ली है। तो बस हमें सब्जियों को अच्छे से एक बर्तन में मिक्स कर लेना है और इसके साथ ही हम यहाँ पर ये करमकल्ला भी डालेंगे, जिसे बंद गोभी कहते हैं। तो इसे भी महीन महीन काट कर अच्छे से इन सब में मिक्स कर लें। तो इसका ध्यान रखिएगा कि इसको अच्छे से धो लें, फिर सारी सब्जियों को मिक्स करें। तो चलिए अब हम इसमें कुछ मसाले डालेंगे। तो इसमें मसाले बहुत ज़्यादा नहीं पड़ना, सिर्फ हम इसमें नमक और मिर्च अपने हिसाब से डालेंगे और साथ में अरारोट। तो अगर आप चाहें तो मैदा भी डाल सकती हैं या फिर इसे कॉर्नफ्लोर में भी बना सकती हैं। तो इसमें इतना अरारोट डालेंगे कि इसका एक डो बनने लगे और इसके छोटे-छोटे से बॉल्स बन जाएं। तो देखिए इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर लीजिए और नमक मिर्च आप अपने हिसाब से ही रखिएगा। तो बस इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें हमें पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है। इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें हम थोड़ा सा तेल डालकर इसे मिला लेंगे और बस अब हम थोड़ा सा तेल हाथ में लगाएंगे और उसके तेल लगाने की वजह से इसके बॉल आसानी से बनेंगे। तो बस इसके छोटे-छोटे से बॉल्स बनाकर रेडी कर लें। तो हमें जितने भी मंचूरियन बनाने हैं हम एक बार में ही इसके बॉल्स बनाकर रख लेंगे और फिर इसे हम कम से कम पाँच दस मिनट फ्रिज में सेट होने के लिए रखेंगे, जिससे ये तेल में डालने से फैलेगा नहीं, ना ही टूटेगा। तो अगर आप मेरे channel पर नए हैं तो मेरे channel को जल्दी से सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी हर नई वीडियो आपको फ़ौरन मिल सके। तो चलिए अब हम इसे ऑयल में फ्राई कर लेते हैं। तो यहाँ पर इस बात का ध्यान रखना है कि तेल बहुत ज़्यादा नहीं लेना। देखिए यहाँ पर मैंने तेल थोड़ा सा ही यूज़ किया है।
तो इतना ही तेल यूज़ कीजिएगा कि बॉल्स जो हैं बस आधे ही इसमें डूबे हों। तो बस इसे हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे और गोल्डन ब्राउन होने पर इसे हम निकाल लेंगे। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और अगर आप मेरे channel पर नए हैं तो इसे जल्दी से सब्सक्राइब करें। तो ये देखिए हमारी सब्जियों की पकौड़ियाँ बनकर तैयार है। ये देखने में ही कितनी टेस्टी लग रही हैं और ये बहुत ही क्रिस्पी बनकर तैयार होती है। तो इसे आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा और फिर हमें कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये recipe कैसी लगी। अगर बच्चे सब्ज़ी खाना पसंद नहीं करते हैं तो इसे ज़रूर बनाएं, क्योंकि उन्हें पता भी नहीं चलेगा और इतनी सारी सब्जियां वो खा लेंगे।
और ये टेस्ट के साथ साथ फ़ायदों से भी भरपूर है, तो इसे एक बार ज़रूर बनाएं। तो चलिए हम इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं और फिर टेस्ट करके देखते हैं कि ये कैसी बनी है। वैसे देखने में भी ये कितनी
टेस्टी लग रही है, तो एक बार आप इसे ज़रूर बनाइएगा। इसे देखते ही मुंह में पानी आ जाएगा।
और बच्चे और बड़े सभी मांग मांग कर इसे खाएंगे। तो एक बार ये recipe ज़रूर बनाइए। इसे आप सुबह शाम के चाय के साथ या फिर टिफ़िन में बनाकर भी दे सकती हैं। ये बहुत ही झटपट बनकर तैयार हो जाता है। इसे आप मिक्स करके अच्छे से फ्रिज में रख लीजिए और जब भी बनाना हो बस पाँच मिनट पहले निकालिए और फ्राई कर लीजिए।
तो चलिए फिर मिलते हैं एक नई recipe के साथ। ओके, बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।